नमस्कार दोस्तों, YS maths classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने गुनिया के बारे में डिस्कस किया था। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप गुनिया की हेल्प से किसी खेत का क्षेत्रफल कैसे निकाल सकते हैं। तो गुनिया में जो बने हुए मार्क्स होते हैं, ये गुनिया होती है आपकी। गुनिया में ये मार्क जो होते हैं ये आपके चार चार मीटर के डिस्टेंस पर होते हैं। तो अब इसकी हेल्प से हम किसी खेत का क्षेत्रफल वर्ग मीटर में कैसे निकालेंगे और उसे फिर आप कैसे बीघा में कन्वर्ट कर सकते हैं या फिर हेक्टेयर में उसे कैसे कन्वर्ट करेंगे, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम सीखेंगे। वीडियो को अंत तक देखें दोस्तों, क्योंकि आप आज बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो आज हम इस खेत का क्षेत्रफल निकालें हैं। 200 नंबर का खेत है। इस खेत का क्षेत्रफल निकालने के लिए आप क्या करेंगे, इसकी चारों भुजाओं को आप नापेंगे। तो सबसे पहले हम नापते हैं इसकी ये वाली साइड। अब ये वाली साइड अगर इसकी आप नापते हैं तो ये साइड आपकी आती है, यहाँ पर आपका देखें आप 10 5 15, 15 से कम है, यानी कि 14 पर आ रही है। तो 14 से मीटर एक खाना जो होता है आपका 4 मीटर का होता है। तो एक यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप, रफली एक इसका आ, खेत बना सकते हैं। अब इसकी एक साइड देखें तो आपका कितना आ रहा है, 14, 14 चौका हो जाएगा कितना, 56 मीटर। तो एक साइड आपकी 56 मीटर आ जाती है। अब इसके सामने वाली साइड को हम नाप लेते हैं। अब जब इस साइड को आप इसमें नापेंगे तो ये वाली साइड आप देखें तो 10 और 2 12, ये आपकी 12 मार्क पर आ रही है। तो 12 चौक 48 हो जाएगी। तो इसका आपका आ जाएगी, इसके सामने वाली जो साइड है वो कितनी हो जाएगी आपकी, 48 मीटर। अब इसकी बाकी की दो साइड्स मेजर करते हैं। ये वाली साइड देखें आप तो ये वाली साइड आपकी 20 से कम है, यानी कि 19, और 19 चौक कितना हो जाएगा आपका, 76। तो ये वाली साइड एक आपकी हो जाएगी 76 मीटर। अब इसके सामने वाली साइड को देखते हैं। सामने वाली जो साइड है वो कितना है आपका, 20 निशान तक जा रही है। तो 20 चौक 80, क्योंकि 10 यहाँ तक हो गया और 10 यहाँ तक 20, तो 20 चौक आपका 80 मीटर हो जाएगा। तो ये आपकी सामने वाली जो साइड है वो कितनी हो जाएगी, 80 मीटर। अब आपकी आमने सामने की चारों साइड आ चुकी हैं। अब इसका आपको खेत का क्षेत्रफल निकालना है, जो आपका 200 नंबर का है, आपका 290 नंबर, इस खेत का आपको क्षेत्रफल निकालना है। तो इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए अब आप क्या करेंगे, इसका आमने सामने की भुजा का आप औसत निकालेंगे।
तो औसत कैसे निकालते हैं, अस्सी प्लस छिहत्तर और दो से आप डिवाइड कर देंगे इसको, तो छः आठ सात पंद्रह, एक सौ छप्पन बटा दो, अब दो सत्ता चौदह और दो अट्ठा सोलह, ये आपका अठहत्तर मीटर हो जाएगा। इन दोनों का जो एवरेज है कितना हो गया, अठहत्तर मीटर। इसी तरीके से आप इन दोनों साइड का एवरेज निकालेंगे तो छप्पन मीटर प्लस अड़तालीस मीटर, अब इसका आपने एवरेज निकाला तो प्लस अपन दो हो जाएगा, तो छः आठ चौदह, पाँच चार नौ और एक दस, एक सौ चार बटा दो, तो दो पंजा दस दो, तो ये आपका बावन मीटर इसका क्या आ जाएगा, एवरेज चौड़ाई आ जाएगी। और एवरेज जो लंबाई है वो आपकी कितनी आई यहाँ पर, अठहत्तर मीटर। अब क्या करेंगे आप इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। तो क्षेत्रफल क्या होता है आपका, लंबाई गुणा चौड़ाई। और लंबाई कितना है यहाँ पर, अठहत्तर, और चौड़ाई आया है आपका बावन। तो जब अठहत्तर और बावन की आप मल्टीप्लाई करेंगे तो गुणा करके ये आपका आ जाएगा चार हज़ार छप्पन वर्ग मीटर। तो अगर आप वर्ग मीटर की बात करें तो ये जो क्षेत्रफल है कितना वर्ग मीटर हो जाएगा, चार हज़ार छप्पन। इन दोनों का जो गुणा है वो कितना आया यहाँ पर, चार हज़ार छप्पन वर्ग मीटर। अब इसे अगर आप हेक्टेयर में कन्वर्ट करते हैं तो हेक्टेयर, क्योंकि एक हेक्टेयर में दस हज़ार वर्ग मीटर होते हैं, तो आप इसको दस हज़ार से डिवाइड करेंगे। तो दस हज़ार से जब इसको आप डिवाइड करेंगे तो कितनी जीरोस हैं दस हज़ार में, चार, तो इसका डेसिमल चार अंक पहले चला जाएगा, तो वो एक दो तीन चार, तो आपका ये हो जाएगा जीरो दशमलव चार जीरो पाँच छः हेक्टेयर, जब आपको ये हेक्टेयर में कन्वर्ट करना है। लेकिन बात आती है कि अगर आपको इसे बीघा या विस्वान्सी या विस्वा में चेंज करना हो तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आपका जो एरिया कितना आया है वो आया है चार हज़ार छप्पन वर्ग मीटर। अब इसमें से अगर आप देखें एक पक्का बीघा जो होता है वो कितने वर्ग मीटर का होता है, तो एक पक्का बीघा आपका होता है दो हज़ार पाँच सौ तीस वर्ग मीटर का। तो अगर आप इसमें से दो हज़ार पाँच सौ तीस वर्ग मीटर माइनस कर देंगे, क्योंकि ये आपका एक पक्का बीघा है, तो यहाँ पर एक पक्का बीघा आपका बन जाएगा। तो कितना वर्ग मीटर ज़मीन आपकी बच जाएगी यहाँ पर, तो इसको आप माइनस करेंगे तो छः, पाँच में से तीन गया तो दो, दस में से पाँच गया तो पाँच, पंद्रह सौ छब्बीस वर्ग मीटर ज़मीन आपकी बच जाती है। अब इसके बाद आता है कच्चा बीघा। जो कच्चा बीघा होता है वो कितना होता है आपका, इसका एक बटा तीन, क्योंकि एक पक्का बीघा में आपका तीन कच्चा बीघा होते हैं, तो वो होता है आपका आठ सौ तैंतालीस वर्ग मीटर के। तो यहाँ से आपने एक पक कच्चा बीघा यहाँ से आप निकाल दीजिए, तो छः में से तीन गया तो तीन, और बारह में से चार गया तो आठ, चौदह में से आठ गया तो छः, छः सौ तिरासी वर्ग मीटर यहाँ पे आपकी ये ज़मीन बच जाएगी। अब क्योंकि ये आपकी एक कच्चा बीघा से कम है तो इसके बाद आपके आते हैं विस्वा। तो जो एक विस्वा होता है वो होता है एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच वर्ग मीटर। एक विस्वा जो होता है वो होता है एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच वर्ग मीटर के। तो अब आप इसमें देखें तो एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच से जब इसको भाग देंगे तो आपका पाँच बार चला जाएगा। एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच का इसमें जब भाग करेंगे तो पाँच बार जाएगा, तो ये चला जाएगा आपका छः सौ बत्तीस दशमलव पाँच। तो अब कितना वर्ग मीटर और बच जाएगा आपके पास? छः सौ तिरासी वर्ग मीटर था, जिसमें से यहाँ पर आपका छः सौ बत्तीस दशमलव पाँच ये आपका निकल चुका है। तो आपके पास कितना ज़मीन और बचा, तो इसमें से इसे माइनस कर दीजिए, तो ये आपका आ जाएगा पचास दशमलव पाँच वर्ग मीटर। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका, पाँच विस्वा आ जाएंगे आपके, पाँच विषय बोलते हैं जिसको। इसके बाद आप इसे विस्वान्सी में चेंज करेंगे। अब विस्वान्सी में चेंज करने के लिए आप क्या करेंगे, एक विस्वान्सी जो होता है वो होता है आपका छः दशमलव तीन दो वर्ग मीटर के। तो जब इसको आप डिवाइड करेंगे तो ये इससे आठ बार चला जाएगा लगभग। तो यहाँ पर आपकी जो ज़मीन है वो कितनी हो जाएगी, एक पक्का बीघा, एक पक्का बीघा, एक कच्चा बीघा और पाँच विस्वा और आठ विस्वान्सी। ये आपकी टोटल ज़मीन हो जाएगी। इसका जो रकबा है आपका, जो दो सौ नब्बे नंबर का जो खेत था जिसकी लंबाई और चौड़ाई आपको दी गई थी, तो इसका जो एरिया निकल के कितना है आपका, एक पक्का बीघा, एक कच्चा बीघा, पाँच विस्वा और आठ विस्वान्सी। तो ये इसका आपका टोटल एरिया आ जाएगा जो आपका बीघा में है। तो यहाँ पर आपको यही ध्यान रखना है कि जब आप किसी भी गुनिया को यूज़ करते हैं तो उसमें जो ये निशान होते हैं ये आपके चार चार मीटर पर होते हैं। तो चार चार मीटर के हिसाब से आप उसे वर्ग मीटर में कन्वर्ट करेंगे और उसके बाद आप उसे बीघा और विस्वा में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching this video.